हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमीर शाहिद कपूरो क्याराधवानी की कबीर सिंग रुलीज के बाद से ही बॉक्स ओफिस पर धमाकेदार कमाई कर रही है इस फिल्म में शाहिद की आक्टिंग को तो लोग काफी पसंद कर रहे हैं लेकिन फिल्म की स्टोरी लाइन को लेकर विवाद है कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा है दिरसल फिल्म में शाहिद को एक गुसेल, पॉसिसिव, डिस्ट्रक्टिव परसनालिटी वाला इनसान दिखाया गया है जो गुसा होने पर बेकाबू हो जाता है फिल्म को लेकर अब तक कई लोगों ने आपत्ती जताई है जैसे हाली में बॉलिवूड सिंगर सोना मुहपात्र ने नाशनल वुमें कमिशन की चेर परसन रेखा शर्मा को टैग करते वे ट्वीट कर लिखा था किसी ने महिला विरोधी कहानी नोटिस नहीं की सिर्फ इंटेंस आक्टिंग ये वाकई बहुत परिशान करने वाला है आप तो नाशनल वुमें कमिशन की चेर परसन है मैं हैरान हूँ कि जब भारत में महिलाओ की सिती की बात आती है तो हमें क्या उमीदे करनी चाहिए वहीं इसके बाद फिल्म को लेकर शाहिद कपूर की फैन और फेमोस जर्नलिस्ट शोभाडे ने भी अपना रियाक्शन दिया है और लिखा है मैं शाहिद कपूर की बहुत बड़ी फैन हूँ लेकिन मैं उनकी फिल्म कभी सेंग नहीं देखूंगी स्टोकिंग स्टोकिंग होती है जिसके लिए कोई justification नहیं हो सकता ये बरदाश्ट नहीं किया जा सकता है बतादे कि शोभाडे की तरह फिल्म कभी सेंग को लेकर कुछ लोगों की इसी तरह के reactions सोशल मीडिया पर भी आ रहे हैं हाला कि लाग बुरायों के बावजूद कभीर सिंग के रवये में अजीब से इमानदारी की जलक देखने को मिलती है जिसके चलते इस फिल्म को कई लोग पसंद भी कर रहे हैं वैसे कहना गलत नहीं होगा कि नेगेटिव हो या पॉजिटिव किसी भी तरह की पॉब्लिसिटी फिल्मों के लिए बहतर ही सावित होती है और ऐसा ही कभीर सिंग के साथ भी हुआ है जो कि पांच दिनों में ही सो करोड के क्लब में शामिल हो चुकी है विल आपको ये फिल्म कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और कभीर सिंग वहां ठहर जाते हैं जहां पृति आती है तो उनको तो बुलाना पड़ेगा गिविट अपर कियारा अरवाणी लाइज ज़र्मेंट पृति पृति किसी दे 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 देगा कियारा न गुरतिशने कियारा अर्वाणी ज़र्मेंट इन विजरी ज़री ज़िए ज़िए अपर ये लूब येविवी संधीप रेटी अथा ग्रेकर अप्रेकर प्रेटर अफिर देश प्रेटर्मे इज रिटर्टिन कितना हिस्sa आस वेजिए से कैञे Ebicahik wish you guy because you are the one who's actually got him to life so, कितना डिखते हैं कितना थिफियोक सब्सक्रॉण whenever a writer writes anything a personaldie astonlement either kitchen will come to some extent I don't know the percentage but there is a little bit of me in this how many times have you been heart broken sir how many times have you been heartbroken sir? I am two different days Sounds like a two different days which one time should you be boyory? प्रिटि प्रिटी क्या रहरा है। थाइंक्यू थाइंक्यू तर ने स्माइल से बता दें तुम को बाहर देखोंगा है। कबीर सीह मेरे अंधर है। और यारा, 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 being Preeti in this movie, और जैसा मैंने का ठहरा हो आजाता है, आपके सामने ही something else, otherwise he is something else. कैसा लगा उनका लव इंप्रेस्ट इस मुवी में प्लेकरने को? I think I'm very very lucky that I got to be a part of a love story that's so deep and to have Shahid as Kabir, it's just made my life easier as Preeti. So thank you Shahid and thank you sir. I've never said this, or maybe I have many times actually, but I think every actor, actress dreams of like a very intense deep love story and I'm really lucky this one came out. Shahid, you know, you've given us some of the best test performances of the industry and I can say it, I'm sure यहाँ पे बहुत सारे लोग उसको बाग करने के लिए तयारे, this time it's completely हटके, but अपना कितना हिस्सा इसमें डाला है? How much of Shahid are we gonna see in Kabir से? Um, first of all, I want to say non-by-love to all you guys at the back, thank you so much for coming. You guys are the reason why we make movies, so you guys count the most, thank you. This is a very special film, Kabir Singh is a film that's straight from the heart and I think the best films are the ones that are straight from the heart and I think the heart belongs to Sandeep, I don't know when it got broke, but a lot of shit happened after it got broke. You'll see all of that in the world of Kabir Singh, it's a very emotional arc that was so excited, good an opportunity as an actor. We've put a lot of heart and soul into this film, it's been a very, very long, very intense journey, we've all been through a very intense journey for a year and we really hope that people can feel the pain, the angst, the love that Kabir Singh is trying to honestly depict in the film on the 21st of June. Of course, Zordar Thalia, he's made the movie his own. Mike, say it to me, Sandeep. Any character, see any character in any film, if a writer, director offers to an actor, it can't be exactly of that character, it's a blend of Shahid Kapoor and Kabir Singh, you know, the percentage, he'll be knowing it better than me, what percentage of Shahid was mixed with Kabir, with any actor and this is, obviously it's... But many days used to give me that expression that, you're screwing my film up. Don't do this to me. You have no idea what Arjun Reddy means to me. Many days used to give me this expression, that what are you doing today? Don't do it. Don't do it. Don't do it. Tell them everything. He's killed it, sir. He's killed it, right? Banda. Mike, please. How should I say that for you to... We've got it, sir. We know you are a man of few words and your work is for you. There's another gentleman who is a rock star, someone who knows what the people want, the one, the only, Mr. Bhushan Kumar, ladies and gentlemen, MD and Chairman T-Series. You, sirs. And also Cinnabon Studios, may I invite on stage Mr. Murad Kittani and Ashwin Watay, sir. They've backed this wonderful project and the way they've done it. I'm sure results are on the front of everyone and will be 21st century. We all know that every time you have this habit of hitting the ball out of the park, this time also, saare records break karne ke liya all set. Yeah, all set and I just want to congratulate Shahid. This is just, I think, 2% of what the film is. Ooh! Whoa! What's the khai nera, sir? Parkhi nazar, sir, vahin hai, sir. Zordar Thalia for this amazing team, ladies and gentlemen, of Kabir Singh. We'll have a quick photo-op for you guys. Yeah, and we'll take the mics and then we'll take the questions. Great. Thank you so much. So, yeah. Thank you. All right. All right. Thank you, buddy. और एक चीज़ आपनी नोटीस किया होगा, पीजर में भी गाली थी, अभी भी नोटीस किया होगा, कि आपके एक्षिन रोमैंस है जाता है, आपकी गाली पे सीटी बज़े लिए तो, मेरा सवाल है, यह था खायर फिल्म में तो गाली यहां मरारंजन के लिए डाला गया है, पर आपका रियल लाइफ में गाली से कैसा एक्षिन आखिर आपके नजरों में गाली है क्या और इसका प्रियोग कहा किया जाता है, बटा पीएश्डी करना पड़े गए इसका गाली के ओपर आज तक पीएश्डी का ऐसा कहीं पे भी सिलिबस में है नहीं, सिर्फ कभीर सि समझ नहीं कोशिश कीजिएगा, आप दो डाई मिनिट का ट्रेटर देख रहे हैं, उसमें जादातर फिल्म की कहानी और क्यूंके ये टाइटल रोल है, इसलिए चारेक्टर का अटिटूड क्यूंके आप कभीर सिंग को देखने आ रहे हैं, तो यूद नहीं को क्भीर से दिखाई गई हैं, yes the character has a crazy attitude and yes that's exciting, but the film is not just exciting, there's a lot more to it. शायद, शायद on your left, yeah hi, this is Simran Singh here and congratulations to your team for the fantastic trailer, मेरा सवाल आपसे ये कि हमने जब ही ऐसे roles में ना edgy roles, जैसे हमने आपने भी बात की कमीने हो, वोड़ा साब missing होता है, but इस movie में वो दिखाई दे रहा है, तो आप बताएए कि how different is it when you play such a role or when you choose such a film, you have to, because we have seen Arjun Reddy and it's a very dark film, मतब देखा जातो, तो उसको एक जिस हिसाब से twist किया गया है, जो add किया है, Bollywood-ness, जो हम अगर कहे, so you only say, you only, you only, you only, आप ही बताएए. I think कुछ हद तक इस सवाल का जवाब Sandeep को देना चाहिए, first of all thank you so much for saying that you like the trailer, Arjun Reddy अगर आपने देखी है, तो वो बहुत जादा पसंद आए थी लोहों को, and because it's a love story and it's a story about heartbreak also, तो उसके अंदर of course emotional moments होंगे, passionate moments होंगे, technically dark moments होंगे, लेकिन overall it's a very beautiful film and a very passionate film, इसको कहीं भी Bollywoodized word मुझे actually पसंद नहीं है, because उसका मतलब क्या होता है, मुझे पता नहीं, कौन सी चीज़ें फिल्म को Bollywoodized कहते हैं, नहीं, फिल्म की जो energy है और जो world है हमने उसको चेंग नहीं किया है, in fact maybe Sandeep you would like to comment on that, that it's very similar to Arjun Reddy or you know. Yeah, it's pretty much similar but you know once the region and the topography changes with the character from Reddy, from Hyderabad, Mangalore, to Singh, from Delhi to Bombay, so things like that will change with the region and the character and the caste system in the north, so other than that I think we kept the core emotion same and try to treat it in a little different way, but not try to, I mean we didn't change the skeleton of the film or the core emotion of the film.